इस टॉपिक के अंदर आज हम चेक करेंगे कि जब आटो कैड हम ओपन करते हैं प्रीविस टॉपिक के अंदर हमने कुछ सैटिंग्स देखी वर्कस्पेस तो आटो कैड ओपन करने के बाद कुछ कमांड जो हमें जो हमारा टाइम एक्शली सेव करेंगी वन अफ दे ड्वांटेज रुमेंबर इन वरी फर्स लेक्चर हमने का था आटो कैड का है कि यह एफिशेंसी इंक्रीज कर देता है यह हमारा टाइम सेव करता है तो कोई जैसी क्विक टूल्स हम देख लेंगे हमारे पास जो शॉर्ट कमांड नजर आ रही है हमारी शॉर्ट कीज नजर आ रही है उनको हम यूज कैसे करते हैं और overall जब हम एक software open करते हैं तो उसके बाद जो settings हमें नजर आती है उन settings को use कुछ commands का कहा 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 करना है हम देखेंगे कि जब हम drawing करते हैं तो drawing के अंदे dimensions बहुत matter करती है north, south, east, west अगर हमने इन dimensions को change करना हो तो वो हम कैसे करते हैं फिर हम देखेंगे कि कोई भी हम जब object draw करते हैं बना लेते हैं expose हमने एक line बनाई है तो उसके normally four views minimum हमारे सामने होते हैं एक हम किसी चीज़ को top से देख सकते हैं हम उसको bottom से देख सकते हैं left और right इस lecture के दर हम यह भी note करेंगे कि जब हम इन चीज़ों हमने किसी object को different angles से देखना हो different dimensions से देखना हो different sides से देखना हो तो वो हम कैसे देख सकत हमने cat के अंदर कैसे operate करना है तो यह हमारे पास again स्क्रीन पर वापस आ गए हैं और हम cat को यहां से open करते हैं open करने के बाद एक नई drawing start कर लेते हैं यह हमारे पास आलएड़ी कोई drawings यह नहीं है यह हमारे पास तो last हमने settings की हैं उस settings के बाद यह हमारे पास interface का view बना था अब अभी में कुछ एक दो नई tools और यह आपने भी आपने पास on रखनी है start से ही जैसा के तीन हमने पहले टूल बार से add की थी दो से तीन हम और यह recommended है classic के लिए जब आप अगर previous वरियंज में कहीं आपको काम करना पड़ेगा तो आप देखेंगे या already आपकी screen पे on होगी तो हम उन recommended tools को जो है वो दुबारा नई सीरे से on कर लेते हैं इसके दाए हमारे पास standards properties तक हम निकाल लिया था तो हम standards को भी हाँ यहां से on कर लेते हैं and then toolbar से ही हम जाकर style and workspace को भी on कर लेते हैं यह हमारे पास अब basic tools जो हैं वो add हो गई है on हो गई है हमारे पास तो अब हम अगर note करें यह आपने यहां से again किसी भी toolbar को drag आप कर सकते हैं जैसा कि हमने पहले पिछले previous topic में की है आप यह टॉप पे यहां पे आपको दो dotted lines नजर आ रहे हैं यह करसर मैं यह note गुमा रहा हूं तो आप इस dotted line को पकड़के आप किसी भी tool को कि भी जगा पे place क कर सकते हैं तो बैटर यह है कि आप कोशिश करें कि अपने left side gear आप रखना भी है और सब तो यू अगें बट मैं फिलाल preferably इन टूल्स को अपने menu bar के साथ add कर रहा हूं यह हमारे पास हमारी tools on हो गई है और इनको further पर आप space को optimization करना चाहते हैं further बचाना चाहते हैं तो आप इनको साथ-साथी गठा भी कर सकते हैं ताकि आपकी workspace जो है वो maximize हो जाए तो यह हमारे पास आप एक interface बन चुका है जो नजर आ रहा है आ हमने classic settings और कुछ tools on की है तो अब हम start करते हैं icon के पास से जिसा बिलकुल top पे आपके top left side के उपर आपका 16 version का icon है इसके साथ हमारे पास new की command है इसमें से हम कोई नई drawing अगर हम नई drawing file blank drawing file open करना चाहें इस तरह हम किसी भी software के अंदर open करते हैं तो यहां पे भी आप अगर click कर हैं आप एक नई drawing file open कर सकते हैं यह जैसे ही back to this if you click on this तो यह हमारे आपके पास select template अगर already कोई available templates recommended है कि अगर आप इन files में से कोई choose करना चाहरे हैं तो एक add अगर आप double click कर दें तो यह हमारे पास एक नई drawing जो है वो open हो चुकी है इसके साथ हमारे पास already अगर हमने कोई open कर यह द्राइंग्स वो भी मौजूद है option यह next lectures के अंदर menu bar के अंदर जाकर further इन चीदों को देख भी लेंगे save और save as then you can even plot यह हमारे पास यहां की settings है यह हमारा main menu bar है जो अभी हमने change किया है यह हमने कुछ जो अभी tool bars add की हैं वो हमारे पास screen पे हैं और इसके बाद हम अगर नीचे आते हैं तो यह हमारे पास हमारी command bar है जहां पे कोई भी जब हम command open करेंगे operate करेंगे तो actually वो यहां पे लिख्यू जाएगी जहां पर आप note करें तो type a command अब अकसर यहां पे जो एक problem face करनी पड़ जाती है वो यह होती है कि बाद अकात यह command line जो है हमारी वो hidden हो जात ही है तो यह problem जाती है तो हम चेक करते हैं यह this command line अगें यह करसर आपका rightly अभी move कर रहा है तो अगर आप control 9 प्रेस करें control जैसे ही आपने control और 9 इकठा प्रेस किया तो एक message आपके सामने है do you want to close the command line window क्या आप command line window close करना चाहते हैं तो आप यहां से yes प्रेस कर देते हैं त इस cursor move कर रहा है now this has been disappear हो गई है हमारी screen से गाइब हो गई है अब अगर हम यह confusion दुबारा इस command line को वापस लाना चाहते हैं तो same control और no यह दोनों आपने एकठे प्रेस करने हैं तो यह command line आपके पास वापस आ चुकी है तो यह आपने जब भी कभी यह command line आप से यहां से close हो लाइन से यह आपकी command line वापस आ जाएगी अब इसके बाद यह हमारे पास कुछ views भी हैं suppose हम कोई भी object जो आगे हम ड्राउ करना सीखेंगे हमारे पास यह यहां पर यह cursor मेरा यहां पर left side पर नज़र आ रहा होगा जो भी हमने टूल बार add किये थे draw के आप यहां कोई भी हम अभी हमारे पास कुछ views हैं जो के north, east, south and west यह हमारे पास directions है and then this top और top के साथ हम और suppose यह हमारे पास दो lines हैं और अभी हमारे पास यह by default settings है और हम इसको यह अगर आप arrows देखें दो मुझूद हैं हम जैसी इस पर click करते हैं तो directions चेंज हो चुकी हैं अब हमारे पास west top में च switch कर सकते हैं किसी भी drawing की तो यह तो direction है अगर आप इसका view change करना चाहें आप अभी यह top से हम इन lines को देख रहे हैं हम इसको back to original कर लेते हैं नौर्थ हमेशा drawing में top पे रहेगा हमारा अब suppose अगर आप इसका views को change करना चाहें तो यहां से आप यह right view है अब right side पे आप इसको left view back view भी देख सकते हैं आप इसका left view भी देख सकते हैं और again आप इसका top view भी देख सकते हैं तो by default जब हमने work करना है तो हम हमेशा इसके top view में work करेंगे यह this was one method यह एक method है drawing की position change करने का second method हम आते हैं यह आप screen पे जो हमारी जहां पे draw order जहां से भी हमने line draw की इसके साथ अगर wire frame तो अगर इस top पे आप left click करें तो यहां पे भी options आप मौजूद हैं आप यहां से भी डारेक्ट ग्राइंग की model views चेंज कर सकते हैं आप bottom में भी जा सकते हैं और आप left या right में भी जा सकते हैं यह दो method हैं अगर हमारे पास हम by default हम top और north direction में work करेंगे और यह हमारे पास और already original lines हैं अब हमारे पास यही जो main नमीन हो देखा इसके पास हमारे साथ यह आप गर आप देख नोट करें तो हमारे पास this hand बना हुआ आपकी screen पर भी नदर आएगा this hand command आप easily जो है इसको अगर आप इस पे click cursor लेकर जाएं आपने click नहीं कर नहीं अगर cat के अंदर आप इस command पे अपने सिर्फ cursor को move करके रखेंगे खुद बखुद वो command का नाम और उसका purpose आपके सामने आजाएगा कि यह command है क्या और यह करती क्या है तो pen real time command moves the view planner to the screen अगर आप इस command पे click करें और आप easily जो है अपनी पूरी drawing space को screen पे किसी भी जगा move करके रख सकते हैं this is actually the function of this pen command आप कभी भी जब work कर रहे होंगे workspace के अंदर drawings के उपर house plans के उपर और आपको drawing ने move करनी है up and down left or right आप इस pen command से इसको use करेंगे और जब भी आपने कोई command end करनी है जब आप इसको close करना चाह रहे है suppose आपने कोई नई अप command open करनी है तो escape का button जो आपकी keyboard पे मुझूद होता है तो कि keyboard के टॉप left corner के नदर आता है escape का button उसको गर अप्रेस करेंगे तो ये command आपकी disappear हो जाएगी from screen suppose हमारे पास एक lines हैं और अगर आप इस cursor को जो आपका mouse का मुझूद है और आप अगर इस mouse से इसको zoom in, zoom out या suppose अगर ऐसा भी case हो सकता है कि ये दो आपके पास कोई ऐसा object जो आपकी screen से बाहर चला जाए अब आपकी screen है ये current work space है हमारी this one लेकिन ये जो object है जो lines नदर आ रही है ये हमारी screen से बाहर चली गई है और अगर आपने lines को वापस back to screen लाना हो तो इसके साथ हम command मौझूद है zoom real time अगर आप अपने object को screen के ओपर ये हमारी lines हमने draw की है अगर इनको increase का size याड बढ़ाना चाह रहे हूं या कम करना चाह रहे हूं आप इन सारी command actually ये जो भी zoom की command आपको नदर आ रही है इसमें से आप इसका size increase या decrease कर सकते हैं so this command for example ये zoom window जो आपकी pen command right side मौझूद है अगर आप इस पर click करें और आप अपने object को यहाँ पर cursor move करें और आप इसको zoom कर सकते हैं और इसके बिलकुल साथ हमारे पास एक command है उपर अगा cursor ले जाए तो this is zoom previous अगर आप इस पर click करें तो ये वापस आपको back to original view में ले जाएगा one by one step by step पर आपने zoom की है तो इस topic के अंदर हमने settings देखी हैं कि interface जब हम open करते हैं तो उसके अंदर कैसे कैसे कौन कौन सी tool नजर आती हैं उनकी placements क्या हैं अगर हमने drag उनको change भी करना हम कर सकते हैं और even उनमें से कुछ short keys काम ने इस्तमाल भी देखा